तो आज की video में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि अगर आपका अकाउंट indian bank में है तो घर बैठे ईमेल कैसे अपडेट करें। तो अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है indian bank का इंडो एसिस, तो उसे आपको क्या करना है, ओपन कर लेना है। तो हम उसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ हमें जो है लॉगिन पिन डालना है, तो अपना लॉगिन पिन यहाँ पर डाल देते हैं। लॉगिन पिन डालने के बाद आपको थोड़ा यहाँ पर वेट करना है अपने एप्लीकेशन में लॉगिन होने के लिए। तो हम थोड़ा यहाँ पर वेट करेंगे। अपने एप्लीकेशन में लॉगिन हो गए, देख लीजिए यहाँ पर हम एप्लीकेशन में लॉगिन होने के बाद यहाँ आपके सामने कई ऑप्शन हैं। तो यहाँ एक ऑप्शन आपको मिलेगा ई सर्विसेज का। तो आपको जो ई सर्विसेज का ऑप्शन है आपको उस पर क्लिक करना है। जब उस पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ देख लीजिए आपके सामने कई ऑप्शन हैं, जिसमें पहला है रिक्वेस्ट लॉकर फैसिलिटी। अगर आप लॉकर फैसिलिटी लेना चाहते हैं तो उसके लिए रिक्वेस्ट आप यहीं से कर सकते हैं। और चेंज होम ब्रांच, अगर आप अपनी होम ब्रांच जो है उसे आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहीं से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लास्ट में ऑप्शन है ईमेल अपडेशन का, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको इसी पर क्लिक करना है। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर आपका जो है CIF number show होगा, उसके बाद में अकाउंट होल्डर नेम शो होगा, उसके बाद में जो भी आपका ईमेल रजिस्टर होगा वो यहाँ पर शो होगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे जो आप नई ईमेल यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर न्यू email ID जो लिखा है, यहाँ पर आपको जो email ID आपको ऐड करनी हो यहाँ पर डाल देनी है। तो हम एक email ID यहाँ पर डाल देते हैं। email ID डालने के बाद आपको नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो हम उस पर क्लिक कर देते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको जो है कन्फर्म कर लेना है, जो आपका CIF number है वो शो होगा, अकाउंट होल्डर नेम शो होगा, यहाँ पर जो न्यू email ID आपने डालनी है वो भी आपके सामने शो होगी। उसके बाद आपको कन्फर्म पर क्लिक करना है। कन्फर्म पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो अपना एमपिन है आपको एमपिन यहाँ पर अपना डाल देना है। तो अपना हम एमपिन यहाँ पर डाल देते हैं। एमपिन डालने के बाद आपको कन्फर्म पर क्लिक कर देना है। जो यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है तो सबमिट हम कर देते हैं। सबमिट पर क्लिक करने के बाद थोड़ा आपको यहाँ पर वेट करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर देख लीजिए दो यहाँ पर ऑप्शन है। तो पहले में क्या होगा, जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर एक वन टाइम पासवर्ड जो आएगा वो तो हमारा देख लीजिए ऊपर आ ही गया है। उसके बाद आपका जो पहले से इसमें रजिस्टर email ID था उस पर भी एक वन टाइम पासवर्ड यहाँ पर जाएगा। तो आपको क्या करना है, दोनों पासवर्ड को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। उसके बाद जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे आपका जो ईमेल है वो सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा। हमारे में अकाउंट में पहले से कोई ईमेल जो है रजिस्टर नहीं है, इसलिए हमारे ईमेल पर वो पासवर्ड नहीं आया है। रजिस्टर मोबाइल नंबर पर पासवर्ड सिर्फ आया है, तो उससे हमारा ईमेल अपडेट नहीं होगा। तो यही तरीका है आपको indian bank में घर बैठे ईमेल अपडेट करने का। Dosto video अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में।